नमस्कार किसान भाइयों, हम इस वीडियो में बात करेंगे pi industry की ओर से आने वाला एक biofertilizer, एक प्लांट ग्रोथ प्रमोटर जो biovita x के नाम से आता है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। जो biovita x है, इसका निर्माण एस्कोफिलम नोडोसोम नाम का एक जो है कि समुद्री शैवाल है, उसी से एक्सट्रैक्ट करके, उसी से निकाल करके इसको बनाया गया है। इसका जो निर्माण है वो समुद्री घास से किया गया है, मोटा मोटी हम इसको समझते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों की, इसका अगर हम स्प्रे मार्केट से इसको खरीद करके लाते हैं, अपने फसल में, अपने पौधे में जब इसका स्प्रे करते हैं या फिर ड्रिप के माध्यम से डालते हैं, तो हमारे फसल में किस प्रकार का योगदान देगा या कैसे बढ़वार में हमारा योगदान देता है। तो जड़ों का विकास करेगा। जड़ों का जब विकास करेगा, जड़ जब मजबूत होंगे तो क्या होगा, फसल जो पौधा होगा वह ज़मीन में लुढ़केगा नहीं, गिरेगा नहीं। दूसरा फायदा है किसान भाइयों कि अगर जड़ मजबूत होगा, जड़ अच्छे से पकड़ होगी, तो मिट्टी में जो सोइल में जो पोषक तत्व हैं, जो न्यूट्रिएंट हैं, उसको बहुत अच्छे से खींचेगा और पौधे की बढ़वार तेज़ी से होगी। फूलों की संख्या को बढ़ाएगा। इसमें ऐसे हार्मोन का इस्तेमाल किया गया है, इसमें ऐसे हार्मोन मौजूद हैं जो फूलों की संख्या को बढ़ा देता है, फलों की संख्या को बढ़ाएगा। फूल की संख्या जब बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली जो है कि फल की संख्या भी बढ़ जाएगी। फल का जो आकार होता है, फल की सेटिंग होती है, जो फल का साइज होगा उसको बढ़ाता है, यूनिफॉर्म साइज में लाता है, जो जेनेटिकली फल का साइज होना चाहिए उस साइज तक ये पहुँचाता है। हम लोग देखते हैं किसान भाई कि कोई भी फल, जैसे मैं अगर मैं टमाटर की बात करूं तो टमाटर का कोई सा फल एक बड़ा है, कोई सा फल एक छोटा है, तो यूनिफॉर्म साइज नहीं है, उसको मार्केट में बेचने में हमें दिक्कत होती है। अगर वह यूनिफॉर्म साइज हो, एक साइज हो, उसकी क्वालिटी अच्छा हो, उसकी चमक अच्छी हो, तो क्या होता है कि मार्केट में उसको लोग जो है कि भाव देते हैं, अच्छे कीमत पे उसको ख़रीदना चाहते हैं। जो फसल में स्ट्रेस होता है, जैसे कि अगर मैं आपको कहूँ कि टेम्परेचर बहुत डाउन है, अचानक से धूप बढ़ गई, बहुत हाई टेम्परेचर है, अचानक से टेम्परेचर डाउन हो गया, तो क्या है, स्ट्रेस पड़ रहा है। इसके अलावा आपने क्या किया कि धूप तेज है, उसमें आपने पानी चला दिया पौधे में, तो जो जो कहने का मतलब कि अब जो स्ट्रेस पड़ रहा है पौधे में ना, उससे यह बचाएगा biovita x. पौधे की जो संपूर्ण बढ़वार के लिए जितने भी प्रकार के पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, जो प्राथमिक पोषक तत्वों को छोड़ करके, इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट भी है, उसके बाद सेकेंडरी न्यूट्रिएंट भी है और कुछ मात्रा प्राइमरी न्यूट्रिशन की भी है। और इसमें जो है जिन प्रकार के जिस जितने प्रकार की ज़रूरत होती है जो हार्मोन्स, वो भी इसमें डाले गए हैं। तो इस प्रकार से हमारे फसल में यह योगदान देता है, पौधे को हरा भरा रखेगा, पौधे में फसल की संख्या, फल की संख्या को बढ़ाएगा, फूल की संख्या को बढ़ाएगा, पत्ता को हरा भरा रखेगा, एक कैनोपी से दूसरे कैनोपी की दूरी को या डिस्टेंस को जो है बढ़ा देता है, ब्रांचेस बहुत सारा निकालेगा। कहने का मतलब अगर देहाती भाषा में कहें तो गछरी की संख्या को बढ़ा देता है, क्ले बहुत ज़्यादा ये ले आता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों की इसमें ऐसे कौन से पोषक तत्व हैं, कौन से न्यूट्रिशन हैं, कौन से तत्व हैं जो इस तरीके से काम करने में सक्षम हैं। तो इसमें किसान भाइयों 60 प्रकार के मेजर और माइनर जो है न्यूट्रिशन है उसको डाला गया है। ग्रोथ हार्मोन की बात करें, जो हार्मोन होते हैं उसकी बात करें तो ऑक्सिन है इसमें, साइटोकाइनिन है, जिब्रेलिन है। ऑक्सिन का अगर मुख्य काम बताएं किसान भाइयों तो जो फल और फूल की जो ड्रॉपिंग होती है उसको रोक देता है, तो ऑक्सिन इसमें डाला गया है।
जो साइटोकाइनिन होता है, साइटोकाइनिन जो है कि ओवरऑल वृद्धि में योगदान देता है फसल के। अगर वो पौधा है तो पौधा में सेल डिवीजन का जो मुख्य काम होता है वो साइटोकाइनिन करता है। जिब्रेलिन इसमें डाला गया है जिसका मुख्य काम होता है शिथिल अवस्था को तोड़ना और जो बौनापन अगर पौधा हो रहा है तो उसको वह रोक देता है, बौनापन से जो है कि ये बड़ा करता है। अगर ठंड के मौसम की बात करें किसान भाइयों तो आपने अक्सर देखा होगा कि ठंड के मौसम में पाले की वजह से, ठंड की वजह से जो पौधा होता है उसका ग्रोथ रुक जाता है। तो जिब्रेलिन ऐसा एक जो है हार्मोन है जो उस सुसुप्त अवस्था को, उस जो बौनापन हो रहा है, पौधा जो छोटा हो रहा है उसको ये बड़ा करता है। इसके अलावा एमिनो एसिड है, विटामिन है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वो सारे पोषक तत्व आपको लिक्विड फॉर्म में मिल जाते हैं जो पौधे की बढ़वार के लिए अति आवश्यक है। अब बात करते हैं किसान भाइयों की इसका स्प्रे कब करना चाहिए। आप जान रहे हैं कि biovita x यह जो है कि बायो फर्टिलाइजर है, एक जैविक जैविक जो है तत्व है, किसी भी प्रकार की इसमें केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो यह जो है थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे भी हो सकता है। जब स्प्रे की बात करें तो भी यह किसी प्रकार की कोई हमें साइड इफेक्ट नहीं दिखाता है। स्प्रे की बात करें किसान भाइयों तो हमें किसी भी मेडिसिन को ज़्यादातर हमें क्या करना चाहिए कि कम टेम्परेचर में इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे सुबह दस बजे से पहले स्प्रे कर लें, शाम को चार बजे के बाद स्प्रे करें जब धूप कम हो, टेम्परेचर कम हो। उस समय क्या होता है कि दवाइयों का असर, उसकी जो काम करने की जो क्षमता है उस समय ज़्यादा होता है। अगर ज़्यादा टेम्परेचर में स्प्रे करेंगे तो दवाइयों का असर थोड़ा सा कम हो जाता है। पहला जो स्प्रे करना है किसान भाइयों, फूल आने से पहले कोई भी पौधा हो, टमाटर हो, बैगन हो या खीरा हो, इसको क्या करना है कि फूल आने से पहले पहला स्प्रे करना है। जब आप देखें कि पौधे में फल, जो फसल है उसमें एक आध दो फूल आ गए हैं, तब इसका इस्तेमाल आप कर लिया है, पहला इस्तेमाल आपने किया। दूसरा इस्तेमाल करना है जब आप फूल आ चुका हो, पीक अवस्था में आ गया है फूल, तब आप करिए इसका स्प्रे। तीसरा स्प्रे आपको करना है, इसका तीन बार स्प्रे करें, दो बार भी पर्याप्त होता है, तीसरा बार करेंगे तो और अच्छी बात है। जब फल मीडियम साइज का हो जाए तब आपको तीसरा स्प्रे करना है। पहला स्प्रे फूल आने से पूर्व, दूसरा स्प्रे जब फूल बहुत अधिक मात्रा में आ जाए तब करना है आपको, तीसरा स्प्रे जब फल मीडियम साइज के हो जाए तब आपका स्प्रे लेना है इसको। डोज की बात करें किसान भाइयों तो दो एम एल प्रति लीटर पानी में, मोटा मोटी आप समझिए कि पंद्रह लीटर का जो टंकी होता है उसमें तीस से चालीस एम एल आप डाल सकते हैं। अच्छे से डाइल्यूट करें, घोलें अच्छे से, उसके बाद इसका स्प्रे अच्छे से पत्ते में, पूरे पौधे में जो है कि आप अच्छे से स्प्रे करें। ऐसा नहीं कि आप जल्दी जल्दी जा रहे हैं, मशीन बस चल रहा है आपका। प्राइस की बात करें किसान भाइयों तो इसका जो प्राइस है वह बहुत महंगा नहीं है। चूँकि ये बायो फर्टिलाइज़र है तो बायो फर्टिलाइज़र जनरली हम लोग देखते हैं कि बहुत महंगा नहीं होता है, सस्ता ही होता है। सौ एम एल का जो पैक आता है किसान भाइयों वो आपको नब्बे रुपये से लेकर के सौ रुपये के बीच में आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा। और एक लीटर का अगर आपको पैक लेना हो तो सात सौ रुपये से आठ सौ रुपये के बीच में आपको मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा।
अगर आपके आसपास में यह ऑफलाइन नहीं मिलता है किसान भाइयों, तो आप जो है कि इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, जैसे अमेज़ोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, बी घाट हो गया, इस तरीके के प्लेटफॉर्म में आपको इजीली यह उपलब्ध हो जाएगा। आप देख लें कि आपके फसल में कब स्प्रे करना है, उससे आपको 10 दिन पहले आपको ऑर्डर देना है इसको, क्योंकि जो आर्डर देंगे उसके बीच में जो समय लगता है ना इसको आने में, ट्रांसपोर्ट के या फिर कुरियर के माध्यम से जब ये आएगा तो आपको ये टाइम देखना है। तो ये किसान भाइयों था biovita x pi industry की अच्छी प्रोडक्ट है। आप चाहें तो इसके अलावा अन्य कंपनियों का भी इस तरीके से bio fertilizer plant growth promoter आता है, उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। मैं चूँकि biovita x का उपयोग करता हूं, इसका रिजल्ट अच्छा है, इसलिए मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूं। इसके अलावा सागरिका, सागरिका इफको का जो सागरिका आता है वो भी इसी तरीके का लगभग प्रोडक्ट है, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों।